चलो जी, ब्रेक खत्म। और ब्रेक के बाद अब हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं क्वेश्चंस, क्योंकि ब्रेक से पहले तो थ्योरी झेल कर आप लोग परेशान हो गए थे, पता नहीं इतना सारा थ्योरी है, लेकिन थ्योरी नहीं है। और जो थ्योरी पढ़ा है, सुनो, जो थ्योरी पढ़ा है वो, वो सेम थ्योरी एग्जाम में आने की प्रोबेबिलिटी है ही नहीं। एग्जाम में नहीं आने वाला कि यार कॉल ऑप्शन राइटर क्या होता है, कॉल ऑप्शन होल्डर क्या होता है, एग्जाम में नहीं आने वाला है। लेकिन एक बात है सर, क्या बात है, बस ये समझना कि हमारे जो क्वेश्चंस बनाएंगे प्रैक्टिकल क्वेश्चन, उसमें इसका यूज है। तो देख ले एक बार, बुक में आपको एग्जाम्पल मिल जाएगा। और पहला स्टार्ट कर रहे हैं हम एग्जाम्पल नंबर वन से, ठीक है। क्या लिखा जरा देखते हैं, ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ना। सर ये क्वेश्चन एग्जाम का है क्या? नहीं। ये क्या क्वेश्चन स्टडी मटेरियल का है? नहीं। एग्जाम्पल से तो मैंने खुद ने कहीं ना कहीं से उठाकर बनाया होगा। इसके बाद हम क्वेश्चन बनाएंगे एग्जाम के, ठीक है। ठीक है सर, पढ़ते क्या है, आपको कॉपी में नोट करना पड़ेगा, एग्जाम्पल का सॉल्यूशन मैंने नहीं दे रखा है, इसलिए कॉपी बनाओ भाई, कॉपी बनाओ, कॉपी में लिखोगे एग्जाम्पल नंबर वन और सॉल्यूशन करोगे। जब तक हाथ देखो, मैं आपको एक बार अभी भी बता दूं, क्वेश्चंस के साथ सॉल्यूशंस मैंने दिया है बुक में, पर मेरी हाथ जोड़ के विनती है कि वो जो सॉल्यूशन है वो है आईसीएआई का प्रेजेंटेशन, ठीक है, उससे हमें कोई लेना देना नहीं है। वो सिर्फ आपके लिए कि देखो आईसीएआई ने किस तरह से सॉल्व कर रखा, उसका आंसर क्या निकाल के रखा, इसलिए मैंने आपको दे दिया सॉल्यूशन। पर मेरी फिर से रिक्वेस्ट है कि आप लोगों को अगर मैं क्वेश्चन पढ़ा रहा हूं और क्वेश्चन मैं बनाऊंगा तो मेरे साथ साथ आप भी बनाना, जब तक लिखोगे नहीं तब तक पास नहीं होगे। पास होना है तो साहब लिखना ही पड़ेगा, कितना भी आपके पास लिखा हुआ क्यों ना हो, क्वेश्चन खुद से बनाने पड़ेगा, ऐसे टिक लगाने से काम नहीं चलेगा। प्लीज लिखो, कॉपी बनाइए, लिखिए। हाँ, मैंने जो होमवर्क बोल रखा है, होमवर्क, होमवर्क आप अलग कॉपी मेंटेन कीजिए होमवर्क, और उसमें सिर्फ होमवर्क करके उसको भूल जाइए। होमवर्क मैं फिर से बोल रहा हूँ, होमवर्क क्वेश्चन सिर्फ प्रैक्टिस के लिए है, वो हमारे रिवीजन में काम नहीं आने वाले हैं। एक बार वो क्वेश्चंस बना लिया अपने हाथों से और उसके बाद उसको भूल जाएंगे हम लोग, ठीक है। लेकिन जो रेगुलर क्लासेस में जो क्वेश्चन मैं अपने हाथ से करवा रहा हूं, प्लीज आप अपने हाथ से बनाइए, लिखिएगा कॉपी में, वो आपकी मेन कॉपी रहेगी जो रिवीजन में काम आएगा। इससे आगे अब मैं नहीं बोलूंगा। तो हम लोग एग्जाम्पल करें, सबसे पहले एग्जाम्पल तो लिखना ही पड़ेगा, सॉल्यूशन कोई ऑप्शन ही नहीं है। देखा मिस्टर ए।
is interested in buying a share. Sir क्या कहना क्या चाहता? कहना ये चाहता कि मिस्टर ए शेयर खरीदने में इंटरेस्टेड है। कोई बंदा शेयर खरीदने में क्यों इंटरेस्टेड होता होगा? जब उसको लगता है कि उस शेयर का प्राइस बढ़ जाएगा फ्यूचर में या उस शेयर का प्राइस गिर जाएगा। कोई भी पर्सन किसी भी कंपनी का शेयर खरीदने को क्यों तैयार होता होगा? सर उसको लगता है कि शेयर का प्राइस बढ़ जाएगा। हाँ जी, it means पक्का पक्का वो शेयर खरीदने में इंटरेस्टेड, उसको लग रहा है कि शेयर का प्राइस बढ़ जाएगा, लेकिन वो डरा हुआ है। इस बात का डर, भगवान मैंने शेयर खरीद तो सकता हूँ कि शेयर का प्राइस बढ़ जाएगा, पर डर इस बात का कहीं कम हो गया तो मैं बर्बाद हो जाऊँगा। It means however is he is afraid that the price of share may move down. तो इस डर को कैसे खत्म करें? तो आप शेयर मत खरीदिए, आज कॉल ऑप्शन खरीद लीजिए। आपको पता है ना कि शेयर का प्राइस बढ़ने वाला है। हाँ सर लग रहा है कि शेयर का प्राइस, डर है, डर को भूल जाओ, लग क्या रहा शेयर का प्राइस बढ़ने वाला है, बढ़ने वाला, तो मत खरीदो शेयर। वैसे तो शेयर खरीद लो, पर जब ऐसा भी और एक डर है कि कहीं गिर गया तो यार, तो फिर भाई आप कॉल ऑप्शन खरीद लो, ठीक है। तो आपने क्या किया, आपने शेयर ना खरीद कर डज not पर आपने क्या, आपने कॉल ऑप्शन खरीदा। कॉल ऑप्शन कौन सी कंपनी का? आईटीसी। कितना स्ट्राइक प्राइस है? 300। एक चीज मिल गई, स्ट्राइक प्राइस को आप ई भी बोल सकते हो, कुछ लोग इसको एक्स भी बोलते हैं, कुछ लोग इसको स्ट्राइक प्राइस को एस, एस मतलब स्टॉक प्राइस होता है इसलिए हम ई बोला करेंगे, वो ज्यादा अच्छा है। तो एक्सरसाइज प्राइस, एक्सरसाइज प्राइस बोलेंगे। कितना रुपए है सर एक्सरसाइज प्राइस? चलो कोई बात नहीं। एक्सरसाइज प्राइस कितना है सर? एक्सरसाइज प्राइस है 300, ठीक है। मिस्टर ए ऑप्शन कब एक्सरसाइज करेगा? जब प्राइस 300 से ऊपर जाएगा। कौन सा ऑप्शन है? Call option. कॉल ऑप्शन कब खरीदते हैं? जब हमको ऐसा लगता है कि शेयर का प्राइस बढ़ने वाला। कुछ लोग इस क्वेश्चन में बोलते हैं कहाँ सर, इसमें तो लग रहा है कि शेयर का प्राइस गिरने वाला, लग नहीं रहा, डर है, उस डर को ही तो खत्म कर रहे हैं, ठीक है। और प्रीमियम कितना देना पड़ रहा है? प्रीमियम सर, प्रीमियम देना पड़ रहा है 35, ठीक है, ठीक है।
प्रीमियम गया थर्टी, प्रीमियम कब देना पड़ेगा? आज। Determine the break even point of mister E. Mister E जो ऑप्शन खरीद रहा है उसका बीपी क्या आएगा? बीपी का मतलब समझते हो सर? बीपी का मतलब होता है नो प्रॉफिट नो लॉस। तो मिस्टर ई क्या बोलता होगा? मिस्टर ई बोलता होगा कि हे भगवान, शेयर का प्राइस 300 से बढ़ जाए, और सिर्फ बढ़ाए ना, कम से कम 35 जो मेरे जेब से जा रहा उसकी रिकवरी हो जाए, उसके ऊपर बढ़ा दो भगवान तो और कृपा होगी, पर 35 की तो रिकवरी चाहिए चाहिए मुझे जो मेरे जेब से पैसा जा रहा है। तो एटलीस्ट कितना कर दे शेयर का प्राइस, एटलीस्ट 335 तो आप शेयर का प्राइस कर दीजिए, 335। अगर 335 होता तो मैं ऑप्शन एक्सरसाइज कर लूंगा और मेरा 35 मुझे मिल जाएगा, भले ही टाइम वैल्यू ऑफ मनी, फिर से बोल रहा हूं कुछ बच्चे और भी इंटेलिजेंट है भाई, वो कहेंगे सर 35 आज जा रहा है और 35 मिलेगा लास्ट में, तो time value of money ignore, time value of money option में मैं इग्नोर कर रहा हूं अभी, ठीक है जी। अच्छा सर ठीक है, बात यहां तक समझ में आ रही। 35 मतलब अगर मैं कहूं ब्रेक इवन पॉइंट का फॉर्मूला बन सकता है क्या? यस, ब्रेक इवन पॉइंट का formula exercise price plus premium. वैसे फॉर्मूले की जरूरत नहीं, वैसे समझ में आ रहा है। इसके बाद आपको पे ऑफ नहीं निकालना है, आपको प्रॉफिट और लॉस निकालना। प्रॉफिट लॉस समझ रहे हो सर? प्रॉफिट लॉस किसके एंगल से बात करना, कुछ नहीं बताया तो मिस्टर ई के एंगल से ही बात करेंगे कि 250 हो जाए तो बताओ प्रॉफिट क्या होगा, 270 हो जाए तो प्रॉफिट क्या होगा, अलग अलग मार्केट प्राइस और मैच्योरिटी। याद रखना, मैं ये मान के चल रहा हूं ये कौन सा ऑप्शन है, मैच्योरिटी का प्राइस दे रखा, अमेरिकन की यूरोपियन, यूरोपियन। और फिर पे ऑफ बनाना, ड्रॉ करना, ये क्या चीज है सर? ये एक ग्राफ है सर। एग्जाम में ग्राफ आएगा कि नहीं आएगा? नहीं आएगा, 100% नहीं आएगा सर। तो फिर क्यों करें? कुछ ऐसा आगे काम करवाने जा रहा हूं जो मैं सिर्फ ग्राफ बनाऊंगा और आपको बोलूंगा ये किस चीज का ग्राफ है। तो मैं जानता हूं, आप भी जानते हो, एग्जाम में नहीं आने वाला है, पर क्या कर लेना चाहिए? यस, अगर आप रे-, अगर आप फास्ट ट्रैक कर रहे हो, मतलब ही नहीं बनता, मैं ये नहीं करूंगा, फास्ट ट्रैक की मैं बात कर रहा हूं। लेकिन मैं बात अगर मैं आपसे सीधी करूं कि मैं आपसे को रेगुलर क्लास करवा रहा हूं, रेगुलर, तो मैं पक्का ग्राफ बनाऊंगा, आप भी मेरे साथ ग्राफ बनाएंगे, ठीक है जी। यस, वन बाई वन करें। सबसे पहले क्या बात करें? Break even point, point number 1, calculation of BP.
BP is equal to price बढ़े तो इतना बढ़े कि प्रीमियम की रिकवरी हो जाए। Exercise price plus premium. Exercise price कितना है? एक्सरसाइज प्राइस है थ्री हंड्रेड और प्रीमियम कितना है? थर्टी फाइव। तो बीपी कितना आ गया? थ्री थर्टी फाइव। क्या ये फॉर्मूला आपको याद करना है? सवाल ही पैदा नहीं होता ना, मैं बोलूँगा ना बीपी पूछा एग्जाम में, ठीक, एग्जाम का क्वेश्चन करवाऊँगा। यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या? यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं थी। अगला पॉइंट क्या पूछ रहा? प्रॉफिट लॉस। प्रॉफिट लॉस तो बिल्कुल आसानी से निकल जाएगा। ये नोट कर लिया ना, कर लेना बेटे। Point number two, calculation of profit table में बनाएँगे सर, बहुत सारा प्राइस है, टेबल में बनाएँगे सर। सबसे पहला कॉलम क्या आएगा? सबसे पहला कॉलम आएगा मार्केट प्राइस, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद एक्शन, एक्शन मतलब एक्सरसाइज करे कि लैप्स कर दे, ठीक। उसके बाद क्या आएगा सर? ग्रॉस पे ऑफ, उसके बाद प्रीमियम और उसके बाद नेट पे ऑफ। बताऊँगा मैं क्या कहना चाहता हूँ। सबसे पहले क्या लिखे सर? सबसे पहले आएगा मार्केट प्राइस और मैच्योरिटी, और उसके बाद एक्शन, उसके बाद gross pay off, gross pay off के बाद क्या हो जाएगा? प्रीमियम, और उसके बाद प्रॉफिट एंड लॉस, या नेट पे ऑफ भी बोलते हैं, प्रॉफिट लॉस भी बोलते हैं, नेट पे ऑफ भी बोलते हैं, ठीक है। दो चीजें लिख देता हूं, हमारे काम आएगी। एक तो भाई एक्सरसाइज प्राइस कितना है सर? थ्री हंड्रेड, और प्रीमियम कितना है? थर्टी फाइव।
ऑप्शन कब एक्सरसाइज होगा? जब 300 से ऊपर जाएगा। ठीक है, क्या क्या है आखिर मार्केट प्राइस दिख रहा है? 250, 270, 290, 250, 270, 290। उसके बाद क्या है सर? उसके बाद 300, 320, 340, 300, 320, 340, 300, 320, 340 और 350। ठीक है, इट मीन्स मैच्योरिटी को जो प्राइस है 250 भी हो सकता है, 270 भी हो सकता है, 290 भी हो सकता है, 300 भी हो सकता है। अगर ये प्राइस होता है तो बताओ मिस्टर ए क्या करेगा? ऑप्शन एक्सरसाइज करेगा कि ऑप्शन लैप्स हो जाएगा? और मिस्टर ई ऑप्शन तभी एक्सरसाइज करेगा जब शेयर का प्राइस 300 से ऊपर जाएगा, 300 से ऊपर। तो बताओ बेटे जल्दी जल्दी आंसर देना, अगर 250 हो जाता है तो लैप्स्ड, 270 में लैप्स, 290 में लैप्स्ड, 300 से ऊपर में एक्सरसाइज, 300 में लैप्स्ड। मतलब 300 रुपए तक तो लॉटरी की टिकट फाड़ के फेंक देंगे। लॉटरी हमने लगाया ही था कि 300 ओ से ऊपर होगा तो लॉटरी फंसेगी और फिर सामने वाला हमको डिफरेंस देगा। अब 320 हो गया तो इस कंडीशन में राम, राम को मिलेगा, कौन देगा? श्याम देगा। कितना? 20 रुपए। मतलब क्या ऑप्शन एक्सरसाइज हो जाएगा? यस। और यहां भी ऑप्शन क्या हो जाएगा सर? एक्सरसाइज हो जाएगा। और यहां भी ऑप्शन एक्सरसाइज हो जाएगा। ठीक है, आप चाहो तो इसको ऐसे ही कर सकते थे, एक्सरसाइज और lapse, yes no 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 yes yes, ऐसे भी लिख सकते थे। ठीक है जी, ठीक है सर। आप स्पेलिंग देख लीजिएगा एक्सरसाइज का, ई एक्स ई आर। ठीक है, और यहां तो लॉटरी जीते ही नहीं भाई, तो हमको कितना मिलेगा? जीरो, यहां भी जीरो, यहां भी जीरो, यहां भी जीरो। ये बात कब की कर रहा हूं मैं? मैच्योरिटी की। और सर यहां कितना मिलेगा? यहां सामने वाला हमको 20 रुपए दे देगा। सर प्रीमियम भी तो माइनस करो, मैं प्रॉफिट लॉस नहीं निकाल रहा हूं, मैं निकाल रहा हूं मैच्योरिटी में हम लॉटरी जीते तो हमें कितना देगा सामने वाला? 20 रुपए, ग्रॉस पे ऑफ बोलते। और सर यहां कितना दिया जाएगा? 40 रुपए। और यहां कितना मिलेगा? 50 रुपए। ठीक है, प्रीमियम की बात करो। अब प्रीमियम हमें क्या करना पड़ेगा? माइनस, क्योंकि हमें प्रॉफिट लॉस पूछा ना, minus thirty five, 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 minus thirty five और माइनस थर्टी फाइव। तो यहाँ तो यार ऑप्शन एक्सरसाइज नहीं हुआ तो हमारा प्रीमियम का लॉस, प्रीमियम का लॉस, प्रीमियम का लॉस और प्रीमियम का लॉस। पर यहाँ भी लॉस है पर उतना लॉस नहीं है, पैंतीस माइनस बीस, पंद्रह रुपए का लॉस। और सर यहाँ तो पांच रुपए का प्रॉफिट और यहाँ तो कितने का, पंद्रह रुपए का प्रॉफिट। That's it. बताओ कुछ था क्या? लोग बच्चे डरते डेरिवेटिव डेरिवेटिव पता नहीं क्या है डेरिवेटिव, कुछ नहीं है भाई डेरिवेटिव कुछ नहीं। ठीक है जी। तो पॉइंट नंबर वन और टू तो हो गया बिना कोई समस्या के। पॉइंट नंबर थ्री और फोर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं है, एग्जाम के लिए एग्जाम में नहीं आता है, पर फिर भी हमें क्या कर लेना चाहिए? यस, आपको एक ग्राफ बनाना है किस किस के एंगल से। अगर आप कॉल ऑप्शन कौन है, होल्डर है, तो बताइए ग्राफ कैसे बनेगा। अगर आप पुट ऑप्शन पे ऑफ बनाना, पे ऑफ, पे ऑफ मतलब ग्राफ, कॉल ऑप्शन राइटर हो तो चलो बना ही लेते हैं। पे ऑफ किसका, कॉल ऑप्शन होल्डर का। सुनोगे ध्यान से। सर यहां क्या लिखा जाएगा? यहां लिखा जाएगा प्रॉफिट और लॉस, प्रॉफिट या फिर आप भी जानते हो कभी ग्राफ बनाए, यह है जीरो, इसके ऊपर क्या है प्रॉफिट, इसके नीचे क्या है लॉस। यहां तक ठीक है, okay okay sir okay, profit loss. किसकी बात हो रही है यहां सर? यहां हो रही कॉल ऑप्शन राइट, उसको मैक्सिमम लॉस कितना हो सकता है? सोच के, सोच के बोलो, सोच के बोलो। आपके पास ये भी दिख रहा, उसको मैक्सिमम लॉस, प्राइस कम होगा तो मैक्सिमम लॉस होगा, उसको लॉस कितने का हो सकता है? थर्टी फाइव रुपए से ज्यादा का तो उसका लॉस हो ही नहीं सकता, एग्री? तो सुनो, जब भी पे ऑफ बनाना है, ग्राफ बनाना है, तो मैं हमेशा इधर लिख दूंगा कि उसका लॉस कितना हो सकता है, थर्टी फाइव से ज्यादा का तो हो नहीं सकता। और यहां लिखूंगा एक्सरसाइज प्राइस, एक्सरसाइज प्राइस कितना है? एक्सरसाइज प्राइस है थ्री हंड्रेड।
और यहाँ एक डॉट बना रहा हूं, बिल्कुल ध्यान से समझना, दिक्कत नहीं होगी आपको। इट मीन्स 300 रुपए दिख रहा है, 300 रुपए या इससे कम है, 300 रुपए या इससे कम होगा मार्केट प्राइस, तो भाई इसको 35 का लॉस होगा, उससे ज्यादा का लॉस हो ही नहीं सकता। इट मीन्स ये ग्राफ कभी ऐसे नहीं जा सकता, ये ऐसे ही जाएगा। 300 या उससे कम होता है तो जो कॉल ऑप्शन राइट होल्डर है, जिसने कॉल ऑप्शन खरीदा, उसको 35 का लॉस होगा। पर प्रॉफिट, ये प्रॉफिट वाला पार्ट है, प्रॉफिट कितना हो सकता? अनलिमिटेड हो सकता। बीपी कितने पे आएगा sir? BP three, three thirty five पे आएगा। दिस बीपी थ्री थर्टी फाइव। और अब देखो मैं क्या करने जा रहा हूं, मैं यहां से, इसका मतलब क्या है सर? सर मतलब यह है कि 300 से अगर ज्यादा होता है तो हमारे प्रीमियम की रिकवरी स्टार्ट हो जाएगी और प्रीमियम की रिकवरी 335 पे रिकवर हो जाएगा और उसके ऊपर प्रॉफिट होगा, और इस प्रॉफिट को आप अनलिमिटेड प्रॉफिट बोलते हैं। और जो लॉस होगा वो अप टू प्रीमियम अमाउंट। बताओ कुछ था कि इसमें? बस यही बनाना था। आ, सर इसलिए एग्जाम में नहीं आता, मैं तो बता रहा हूँ आपको एग्जाम में नहीं आता, चाहो तो आप छोड़ भी सकते हो, पर बना लेते हो तो कुछ कुछ सीखने को मिल जाएगा, बस इतना है। ठीक है, कोई दिक्कत है क्या? कोई दिक्कत नहीं। सर ये पॉइंट नंबर कौन सा था? ये पॉइंट नंबर था 3। इसको रीड कर पाओगे क्या? रीड कर रहा है। 300 से कम में लॉस 35, 300 से ऊपर में प्रॉफिट, 335 में बीपी, उससे ऊपर में प्रॉफिट, 300 से ऊपर में प्रॉफिट नहीं, प्रीमियम की रिकवरी, 335 से ऊपर में आप प्रॉफिट कमाना स्टार्ट करोगे और उसके बाद जितना प्राइस बढ़ेगा आप कमाओगे कमाओगे। ठीक है, ठीक है सर, यहां तक हो गया। अब और क्या मांगा है? तो 1 हो गया है, 2 हो गया है, 3 हो गया है। चौथा पूछ रहा कॉल ऑप्शन राइटर के एंगल से। कॉल ऑप्शन राइटर मतलब समझ रहे हो ना, वो इधर नहीं था श्याम, उसके एंगल से। चलो सर वो भी बनाकर देखते हैं। ओ पी ऑफ, आप भी बनाइए मेरे साथ साथ। कॉल ऑप्शन राइट।
सोच के बताना, अब आपका नंबर है सर, इधर जीरो। सर कॉल ऑप्शन जिसने राइट किया है उसका मैक्सिमम प्रॉफिट 35 से ज्यादा का हो नहीं सकता, 35 से ज्यादा का नहीं हो सकता। और मैंने कहा एक्सरसाइज प्राइस यहां लिखना, कितना, 300 प्राइस, ठीक है यहां तक। मतलब सर अब उसका आपका सोचना पड़ेगा बेटे, यहां अब थोड़ा सा सोचना पड़ेगा सर, 300 से कम और 300 से ज्यादा, अगर 300 से कम होता है तो उसका प्रॉफिट कितने का हो जाएगा, 35 का। और जैसे ही 300 से बढ़ेगा क्या उसका लॉस होना स्टार्ट हो जाएगा? लॉस होना स्टार्ट हो जाएगा। यहां तक ठीक है सर। तो मैक्सिमम यहां हम यहां डॉट दे दे 300 से यहां मैं एक डॉट दे रहा हूं, ठीक, ये लो सर। इसका मतलब ये हुआ कि 300 से अगर कम रहता तो भाई साहब सामने वाला ऑप्शन लैप्स कर जाएगा। हाँ, राम ऑप्शन लैप्स करेगा तो हमें 35 रुपए तो मिलेगी, मिलेगी, 300 से कम ही होना चाहिए। और जैसे ही 300 से बढ़ना स्टार्ट होगा तो जैसे ही 335 पे तो बीपी आ जाएगा, आप भी जानते हो, ये लो 335 पे तो बीपी। और फिर इसको मैं इस तरह से करूंगा, मतलब सर 300 पे तो पक्का पक्का प्रॉफिट, लेकिन जैसे ही 300 से बढ़ेगा तो यार हमारा जो प्रीमियम है, क्योंकि अब मुझे 5 रुपए भी देना पड़ेगा तो मेरा प्रीमियम 30 ही रुपए बचेगा। जैसे जैसे प्राइस बढ़ते जाएगा कॉल ऑप्शन राइटर को लॉस होना स्टार्ट होगा। और एक बार प्राइस ती-, 335 से ऊपर निकल गया तो कॉल ऑप्शन होल्डर नहीं, कॉल ऑप्शन राइटर को लॉस होना, इसके बाद से फिर लॉस होना स्टार्ट हो जाएगा। 335 से पहले वो थोड़ा बचा रहेगा, पूरा प्रीमियम तो नहीं कमा पाएगा पर थोड़ा बचा रहेगा। मेरे ख्याल से बात समझ में आ गई, बहुत ज्यादा एक्सप्लेनेशन का मतलब नहीं बनता, एग्जाम में नहीं आता। ठीक है सर, तो यहां लिख सकते हैं कि कॉल ऑप्शन राइटर के लिए, यस सर क्या लिख सकते हैं बताओ बेटे, प्रॉफिट लिमिटेड टू प्रीमियम। और जैसे जैसे प्राइस बढ़ेगा, मतलब सर यहां हम ऐसा लिखते हैं अनलिमिटेड लॉस, प्राइस बढ़ते जाएगा लॉस होते जाएगा।
ठीक है, बस इसी तरह से आपको डायग्राम बनाना और कुछ नहीं करना। हुआ सर, मजा आ गया। तो ये था इस टाइप का क्वेश्चन। मैं फिर से कहा कि एग्जाम में क्वेश्चन आए हुए हैं, पर ये क्वेश्चन तो एग्जाम का नहीं है। एग्जाम में क्या आ सकता है, एग्जाम में ये दोनों पॉइंट ना कभी पूछा है ना कभी पूछेगा। स्टडी मैट में भी दोनों पॉइंट है ही नहीं है। वो तो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ ग्राफ बनाकर। आपके रेगुलर क्लास है तो पक्का ये दोनों पॉइंट आपको देखना देखना, अगर एग्जाम अभी नहीं है तो। अगर एग्जाम अभी है तो छोड़ो दोनों पॉइंट, ये दोनों समझ में आ गए, आगे चलते हैं। जो फास्ट ट्रैक नहीं लेना चाहता, जो रेगुलर लेना चाहता है और जो कहता कि यार रेगुलर ले तो लिया पर जल्दी जल्दी खत्म करो, ये दोनों पॉइंट मत करो, आपके काम करें। ठीक है सर, यहां तक हो गए, ये क्वेश्चन खत्म। ये कौन सा क्वेश्चन का एग्जाम्पल मैंने रखा था, कॉल ऑप्शन। ऐसे ही किसका रखिए अगर हम पुट ऑप्शन का, और मजा आ जाएगा। आ जाइए एग्जाम्पल नंबर 2, पुट ऑप्शन। पढ़ो क्वेश्चन। हम्म, क्या लिखा है जरा देखते हैं। लिखा mister G is hoping that price of share of ACC is going to fall. उसे क्या लग रहा है? उसे ये लग रहा है कि जो शेयर का प्राइस है वो गिरने वाला है। ठीक, अगर गिरने वाला है तो हम इतने समझदार हैं कि कौन सा ऑप्शन खरीदने के लिए बोलेंगे, पुट ऑप्शन। पुट ऑप्शन का एक्सरसाइज प्राइस कितना दिया है सर? एक्सरसाइज प्राइस दिया है 480, बहुत अच्छे। और प्रीमियम कितना सर? प्रीमियम दिया है 40, ये भी ठीक। और पुट ऑप्शन कब खरीदते हैं? जब 480 से कम। इट मीन्स हमने एक लॉटरी का टिकट खरीदा है, और कितने में खरीदा है सर? 40 रुपए में। और हम क्या कह रहे हैं कि प्लीज लॉटरी कब लगेगी? जब 480 से कम हो जाएगा तो लॉटरी लग जाएगी। अब देखना है कि 10 रुपए की लॉटरी लगती है कि 50 की लगती है सर। पर भगवान अगर बीईपी की बात करो तो प्लीज प्राइस 480 से कम कर देना, और इतना कम कर देना कि लॉटरी का पैसा तो रिकवर हो जाए। वही पूछ रहा है बीईपी बताओ, तो बीईपी क्या बहुत आसान है? यस, 480 से कम होना चाहिए, पुट ऑप्शन है तो 440 पे बीईपी आ जाएगा। पॉइंट नंबर 1 करें, बिना टाइम बर्बाद करें।
Calculation of BEP, BEP, BEP का फॉर्मूला आपको पता है अच्छे से। Sir BEP is equal to, क्योंकि पुट ऑप्शन है तो एक्सरसाइज प्राइस में से क्या माइनस कर देंगे हम, प्रीमियम। सर एक्सरसाइज प्राइस है 480 में से माइनस कर देंगे हम 40, तो बीपी आ गया रुपीस 440। शक इसमें? ठीक है, ये काम हो गया। दूसरे नंबर पे क्या मांगा जा रहा है? दूसरे नंबर पे मांगा जा रहा, पॉइंट नंबर 1 हो चुका है, पॉइंट नंबर 2 पे मांगा जा रहा है compute profit loss for mister G अगर मैच्योरिटी को प्राइस, मैच्योरिटी को प्राइस मतलब बोलो कौन सा ऑप्शन की बात हो रही होगी, ये यूरोपियन 400, 420, 440, 480, 4 बहुत सारा दे रखा है, तो प्रॉफिट लॉस निकालना है। ठीक है, कैलकुलेशन ऑफ प्रॉफिट लॉस, कॉलम वही रहेगा। पहले में क्या सर, पहले में आ जाएगा आपका करंट मार्केट प्राइस, ठीक है। दूसरे में एक्शन और एक्सरसाइज करे कि लैप्स, इस बार मैं ऐसे करता हूं जो ऐसे इंस्टीट्यूट करवा सकता है, एक्सरसाइज और लैप्स नहीं, एक्सरसाइज और नॉट, यस और नो। सर एक बार बताओगे क्या? हाँ मैं यहाँ लिखूंगा ना तब समझ में। ये हो गया। तीसरे नंबर पे आ जाएगा सर हमारा ग्रॉस पे ऑफ, या चौथे नंबर पे प्रीमियम माइनस कर देंगे तो सीधा प्रॉफिट आ जाएगा। बिल्कुल सही, लिख ले एक बार मार्केट प्राइस। अब यहां मैं एक्शन भी लिख सकता था और एक बता रहा हूं, आप ऐसे भी लिख सकते थे, एक्सरसाइज और नॉट, एक्सरसाइज करे कि नहीं, किया कि नहीं। सर इसके बाद क्या आएगा सर, इसके बाद, इसके बाद ग्रॉस पे ऑफ या पे ऑफ भी बोल सकते हो। इसके बाद क्या आ जाएगा सर, प्रीमियम, और इसके बाद प्रॉफिट या फिर लॉस, अगर ब्रैकेट में होगा तो लॉस। प्राइस क्या क्या हो सकता है, 400, 400, 420, 440, 400, 420, 440, सौ, सौ बीस, चार सौ चालीस, चार सौ अस्सी, चार सौ नब्बे, पाँच सौ, चार सौ अस्सी, चार सौ नब्बे, पाँच सौ, और एक प्राइस था फाइव थ्री जीरो। ठीक है, अब सवाल, अब हमेशा ना मैं क्या करता हूँ मालूम है, क्योंकि मैं बार-बार भूल जाता हूँ, तो मैं हमेशा एक्सरसाइज प्राइस यहाँ लिख देता हूँ, और वो कितना था, फोर फोर जीरो था, फोर एट जीरो था भाई, फोर एट जीरो से कम होगा तो हम एक्सरसाइज कर लेंगे, लॉटरी लग जाएगी। फोर एट जीरो से कम होगा तो लॉटरी लगेगी। क्या फोर हंड्रेड पे लॉटरी लग जाएगी? यस। एक्सरसाइज और नॉट, तो यहाँ जाएगा यस। चार सौ बीस पर यस, चार सौ चालीस पर यस, चार सौ अस्सी पे नो। चार सौ अस्सी पे हम कुछ नहीं जीतते, इसलिए हम एक्सरसाइज ही नहीं करेंगे, नो। और उसके बाद तो नो ही आंसर आएगा। ठीक है, मैंने कहा कि यहाँ दो तरह से लिख सकते हो, या एक्शन भी लिख सकते हो, एक्सरसाइज और lapse, exercise, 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 lapse, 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 ऐसे भी कर सकते थे, ऐसे भी कर दो, कोई दिक्कत नहीं। अब ग्रॉस पे ऑफ चार सौ अस्सी माइनस चार सौ, सर यहाँ अस्सी रुपए जीत गए हम लोग, जीत गए मतलब प्रीमियम भी, भी माइनस करना, ठीक है सर। यार सर साठ रुपए यहाँ, और सर यहाँ चालीस रुपए, और सर यहाँ तो जीरो, और फिर और एक जीरो, और एक जीरो, और एक जीरो। प्रीमियम का कितना देना पड़ा सर? प्रीमियम का चालीस यहाँ, चालीस यहाँ, चालीस यहाँ, चालीस, फोर्टी, फोर्टी और फोर्टी, ठीक। तो सर यहाँ फोर्टी का प्रॉफिट, यहाँ ट्वेंटी का प्रॉफिट, और यहाँ जीरो, और फिर हमारा लॉस है चालीस का, लॉस है चालीस का, लॉस है चालीस का, लॉस है चालीस का। That's it. ये है सारी कहानी, और हमें यही आता है। बताओ ये ज्यादा मुश्किल है क्या? नहीं। आपको दिक्कत किसमें हो रही है मालूम है? Pay off sir, pay off बनाना थोड़ा सा मुश्किल लगता है, बिल्कुल उतना भी मुश्किल नहीं है भाइयों, ठीक है, ठीक है सर, चले जी आगे। अब और क्या मांगा है सर? बस एक तो आपको अब पे ऑफ बनाना है किसका? पुट ऑप्शन होल्डर, और एक पे ऑफ बनाना है किसका? पुट ऑप्शन राइटर, बस। और आप भी जानते हो पे ऑफ बनाना मतलब ड्रॉ करने के लिए बोला ना, ड्रॉ करने के लिए बोला तो ये हो गया ग्राफ, और ग्राफ हमारे एग्जाम में आता है क्या? नहीं आता। इससे अच्छा क्या होगा? पर चलो बना तो लेते हैं।
पे ऑफ किसका पे ऑफ बना रहा है? पुट ऑप्शन होल्डर। ठीक है जी, ये तो बनना ही बनना है हर एक में। अब लॉस कितना हो सकता मैक्सिमम, जितना प्रीमियम दे रहा है चालीस रुपए से ज्यादा का लॉस होगा नहीं, तो मैं हमेशा की तरह यहां लिखूंगा फोर्टी। मैं देखो मैं लिखता कैसे हूं, जो लॉस हो सकता मैं यहां लिखता हूं चालीस रुपये, ये तो जीरो हो गया। और एक चीज और लिखता हूं, एक्सरसाइज प्राइस। एक्सरसाइज प्राइस कितना है भाई? चार सौ अस्सी। और एक बी पी लिखता हूं कितना? चार सौ चालीस। ये तो दो चीज तो लिख लिया। ये क्या चीज है? यह है एक्सरसाइज प्राइस। अब सुनना बेटे भाई साहब, बस सोच के बताना, इसको जो लॉस हो रहा है चालीस, ये कब हो रहा है सर? प्राइस ज्यादा होगा तो लॉस, जितना प्राइस ज्यादा होगा उतना लॉस। अब देखना यहाँ पे ऑफ बेटे ध्यान से देखना, यहां मैंने डॉट लगाया और मैं जानता हूं प्राइस ज्यादा होगा तो लॉस, इधर नहीं अब इधर। अच्छा चार सौ अस्सी से ऊपर लॉस, यस, और चार सौ अस्सी से कम में क्या होगा? प्रॉफिट। और यहां से एरो खींच, ठीक ठीक है, ऐसे बना देता हूं। बात समझ में आ रही? काश आप समझ पाओ। अब देखो पुट ऑप्शन होल्डर की बात काश आप समझ जाते हो। चार सौ अस्सी से ऊपर में लॉस, लॉस पर मैक्सिमम लॉस कितने का? चालीस। और चार सौ अस्सी में प्रॉफिट, और प्रॉफिट कितना? अनलिमिटेड। अनलिमिटेड बोलने के लिए शेयर का प्राइस माइनस में थोड़ी नहीं जाएगा कभी भी, पर ठीक है बोलते से। तो ये इस तरह से पे ऑफ बन गया। ये किसका पे ऑफ बना? पुट ऑप्शन होल्डर का। ठीक है, ठीक है सर। अब मैं किसका पे ऑफ बोला होगा? पुट ऑप्शन राइटर का, वो भी बना देता हूं। Pay off put option writer.
फिर से देखो कैसे होगा। अब पहले सोच लो, पुट ऑप्शन राइटर को कब फायदा है? जब सामने वाला एक्सरसाइज नहीं करेगा। हमें पुट ऑप्शन राइटर मतलब इधर आएगा, और सामने वाला कब एक्सरसाइज करेगा? जब प्राइस कम होगा, ठीक है, मतलब उसको प्रीमियम का फायदा होगा और कुछ नहीं होगा। यस, उसको मालूम है कि मुझे कितने का फायदा होगा, चालीस रुपए का, जैसे प्रीमियम मैं कभी भी यहाँ लिखूंगा चालीस रुपए का प्रॉफिट। फिर एक्सरसाइज प्राइस लिख दिया कितना, फोर एटी, और बीपी लिख दिया फोर फोर जीरो। अब सोचते हैं इसको फायदा कब होगा? सर जब चार सौ अस्सी से ऊपर जाएगा तो जो, अ, राम है ना वो एक्सरसाइज ही नहीं करेगा। वो कब एक्सरसाइज? चार, इट मीन्स मैं एक डॉट यहां लगाऊंगा, ये लगा। और सुनो अब मैं इधर एरो बना रहा हूं। इट मीन्स अगर चार सौ अस्सी से ऊपर जाता है तो जो पुट ऑप्शन, अ, राइटर है, जो प्रीमियम खा के बैठा है, उसका तो फायदा ही फायदा। लेकिन अब यहां अब एक जो डायग्राम है वो ऐसे बनेगा, आप भी जानते हैं, ठीक है। काश आपको समझ में आ गया है या समझाना पड़ेगा, तो समझ में आ गया। अगर प्राइस कम होना स्टार्ट होगा तो भाई साहब ऑप्शन जो राइट करके बैठा है, जो, अ, पैसा लेकर बैठा है, उसका लॉस होना, और चार सौ अस्सी बीपी से जैसी और भी कम जाएगा, जितना कम जाएगा फिर इसका लॉस होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। पे ऑफ को आप इग्नोर कर सकते हो, पे ऑफ मैंने बना दिया। अब हम एग्जाम के क्वेश्चन करें ताकि हमको समझ में तो आए कि भाई क्या आते हैं क्वेश्चन करके। तैयार हो? चलो जी, पहला क्वेश्चन एग्जाम का, आपके पास सॉल्यूशन भी होगा, ऐसा तो है ही नहीं कि सॉल्यूशन नहीं होगा, पर प्लीज कॉपी में बनाओगे तो ज्यादा अच्छा लगेगा, ठीक है। सर ये क्वेश्चन कहाँ आया? ये एग्जाम में आया था नवंबर दो हज़ार अठारह में। एक क्वेश्चन नंबर वन, सेम क्वेश्चन आपके स्टडी मटेरियल में डला हुआ है न्यू सिलेबस का, पर वो क्वेश्चन नंबर थ्री चेक करोगे एक बार, क्वेश्चन नंबर थ्री और क्वेश्चन नंबर वन एक जैसा क्वेश्चन है, एक जैसा। ये न्यू सिलेबस की स्टडी मटेरियल में और प्रैक्टिस मैनुअल में भी है साहब, और ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में भी आया था, वो आया था क्वेश्चन नंबर वन। तो अब मुझे दोनों में से एक क्वेश्चन करवाना, एक क्वेश्चन होमवर्क देना है। तो सर कौन सा, मैं क्वेश्चन नंबर वन करवा देता हूं और क्वेश्चन नंबर थ्री में आपको होमवर्क दे देता हूं, ठीक है जी, ठीक है सर। और होमवर्क अलग से होमवर्क वाली कॉपी में करोगे। तो स्टार्ट करें हम क्वेश्चन नंबर वन। यस, क्या पढ़ा है जरा एक बार पढ़ लेते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर वन, पहला क्वेश्चन एग्जाम में आया है, नवंबर दो हज़ार अठारह में आया हुआ है, तो प्लीज एग्जाम का क्वेश्चन है। अब देखते हैं इसमें pay off, way off, BP, VP कुछ मांग भी रहा है कि नहीं मांग रहा, हम जबरदस्ती मेहनत कर रहे थे। लिखा था equity shares of SSC limited is quoted three one zero. बोले अभी जो कोटेड, कोटेड का मतलब क्या समझते हो? कोटेड का मतलब स्टॉक एक्सचेंज में अभी शेयर का प्राइस कितना दिखाई दे रहा है, तीन सौ दस।
3 month call option is available at a, ये एट अ है, at a premium of rupees 8 per share and 3 month put option is available at a premium of rupees 7 per share. Sir क्या बोल रहा वो ये कह रहा कि भाई इस कंपनी का कॉल ऑप्शन भी अवेलेबल है। कॉल ऑप्शन के लिए सर स्ट्राइक प्राइस कितना वो नहीं बताया, वो शायद नीचे बताएगा। तो बोले कॉल ऑप्शन के लिए प्रीमियम देना पड़ेगा 8 रुपए और पुट ऑप्शन के लिए प्रीमियम देना पड़ेगा 7 रुपए। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि शेयर का प्राइस बढ़ने वाला तो आप कॉल ऑप्शन खरीद लो, अगर ऐसा लग रहा है कि शेयर का प्राइस कम होने वाला तो पुट ऑप्शन खरीद लीजिए। ठीक है सर। और दोनों के दोनों कितने मंथ के लिए? 3 मंथ, मतलब 3 महीने बाद एक्सरसाइज होगा। Ascertain the net pay off. Net pay off को आप क्या बोलते हैं? प्रॉफिट और लॉस भी बोलते हैं। और किसके एंगल से बात करना? ऑप्शन होल्डर के एंगल से बात करना। नेट पे ऑफ किसके लिए? अगर आप कॉल ऑप्शन होल्डर है एंड अगर आप पुट ऑप्शन होल्डर है, आपको नेट पे ऑफ मान निकालना है अगर आप कॉल ऑप्शन होल्डर बन जाते हैं या फिर आप पुट ऑप्शन होल्डर बन जाते हैं। ठीक है। और स्ट्राइक प्राइस दोनों ही केसेस में, केसेस लिखा मतलब अलग-अलग बात है, 320 रुपए स्ट्राइक प्राइस ले लेंगे। नेट पे ऑफ के लिए हमें प्राइस चाहिए और मैच्योरिटी को, तो बोले एक्सरसाइज डे, जिस दिन एक्सरसाइज करोगे, डे लिखा एक्सरसाइज करोगे मतलब यूरोपियन ऑप्शन है, उस दिन प्राइस 300 भी हो सकता है, 310 भी हो सकता है, 320 भी हो सकता है, 330 भी हो सकता है, 340 भी हो सकता है। आपको क्या निकालना? नेट पे ऑफ मतलब प्रॉफिट एंड लॉस। क्या बीपी निकालना है? नहीं। पॉइंट नंबर 1 काम का नहीं था जो हमने एग्जांपल किया, 1 काम का नहीं है, 1 का छोड़ो, बीपी मांगा नहीं है। पॉइंट नंबर 2 काम का है, टेबल बनाना पड़ेगा। 3 और 4 तो कभी आएगा ही नहीं, ठीक है। और इसके अलावा इंडिकेट देना price range at which the call and the put option may be gainfully exercise. Point sir ये क्या बोल क्या रहा है, ये वाला, ये वाला मैं बाद में, सबसे पहले पे ऑफ निकाले कॉल ऑप्शन। चलो जी, तो पहले कॉल ऑप्शन होल्डर बन जाते हैं ना, कॉल ऑप्शन होल्डर, तो कॉल ऑप्शन होल्डर, और यहाँ क्या लिखेंगे, calculation of net pay off.
कॉलम वैसे ही बनाएंगे जैसे बना रहा है, ठीक है। पहला क्या आ जाएगा? मार्केट प्राइस, दूसरा एक्सरसाइज और नॉट, तीसरा ग्रॉस पे ऑफ, और फिर प्रीमियम, और फिर नेट पे ऑफ। दो चीज मैं हमेशा यहाँ लिखा करता हूँ, मैं आपको पहले ही भी बताया था, अभी भी बता रहा हूँ। एक तो मैं लिखता हूँ एक्सरसाइज प्राइस, और एक्सरसाइज प्राइस कितना है? 320। कौन सा ऑप्शन है? कॉल, प्राइस बढ़ेगा तो फायदा। और क्या लिखना है मुझे? प्रीमियम, और प्रीमियम का कितना देना है? प्रीमियम का 8 रुपए है भाई, 8 रुपए, ठीक है। अब यहां मैं लिखूंगा वही चीज, यहां जाएगा मार्केट प्राइस, मार्केट प्राइस के अलावा यहां क्या जाएगा? एक्शन, या इसको एक्सरसाइज और नॉट। उसके बाद यहां जाएगा ग्रॉस पे ऑफ, फिर यहां क्या जाएगा? प्रीमियम, और फिर यहां क्या जाएगा? नेट पे ऑफ, ठीक है। अब मार्केट प्राइस क्या क्या दिया है जरा देख लेते हैं। 300 से 10 10 के अंतराल में, 310, 320, 330, 340, 300 से 340, 300, 310, 320, 330 और 340। कॉल ऑप्शन है, एक्सरसाइज कब होगा? जब 320 से ऊपर होगा। तो यहाँ क्या जाएगा सर? यहाँ एक्सरसाइज नहीं होगा, यहाँ भी नहीं होगा, यहाँ भी नहीं होगा, यहाँ होगा और यहाँ भी होगा, ठीक है। अगर यहाँ नहीं होगा तो 0 0 0, 330 पे हमें 10 रुपए का प्रॉफिट, प्रॉफिट मतलब ग्रॉस पे ऑफ मैच्योरिटी पे मिलेगा, और यहाँ 20 रुपए मिलेगा। प्रीमियम माइनस करना पड़ेगा, प्रीमियम माइनस करना पड़ेगा 8 8 8 8 8। तो फाइनली हमारा नेट प्रॉफिट या लॉस, 8 रुपए का लॉस, 8 रुपए का लॉस, 8 रुपए का लॉस, और यहाँ 2 रुपए का प्रॉफिट, और यहाँ 12 रुपए का प्रॉफिट। कोई दिक्कत?
कोई दिक्कत नहीं सर। सॉरी, तो मेरा ये वाला काम तो हो गया। मैं किसके एंगल से बात किया? Call option holder. अब किसके एंगल से बात करना? Put option holder. चलो वो भी कर लेते हैं। Put option holder calculation of net pay off. Sir ये सॉल्यूशन तो बुक में दिखाई दे रहा है, दिख जाने तो आप पेन तो चलाइए, ठीक है सर। फिर से वही कॉलम, एक तो जाएगा मेरा मार्केट प्राइस, दूसरा कॉलम आपको पता है एक्शन, सर तीसरा क्या जाएगा वही, और ये प्रीमियम काटने के बाद आ जाएगा मार्केट प्राइस, यहाँ जाएगा एक्सरसाइज्ड नॉट, उसके बाद सर उसके बाद यहाँ जाएगा ग्रॉस पे ऑफ, उसके बाद यहाँ से क्या माइनस होगा जी, प्रीमियम, और उसके बाद नेट पे ऑफ। ठीक है, हमेशा की तरह मैं यहाँ लिखूँगा एक्सरसाइज प्राइस, जो कि दोनों के लिए एक ही था, 320 इसके लिए भी था, पर यहाँ 320 से कम होगा तो हम एक्सरसाइज करेंगे। और इसके अलावा हमें क्या देना पड़ रहा है, प्रीमियम। पर यहाँ प्रीमियम पुट ऑप्शन का कुछ और ही था शायद, और प्रीमियम कितना था, प्रीमियम था 7 रुपए था पुट ऑप्शन का, 7 रुपए। और स्टार्ट कहाँ से करना है हमें, 300 से 340 तक, तो 300, 310, 320, 330 और 340। ठीक है, ठीक है सर। अब बताना 320 से कम होने पर एक्सरसाइज 300 हो गया, क्या एक्सरसाइज होगा? यस, यस, पर 320 पर नो, 330 पे भी नो, 340 पे भी। अधिकतर बच्चों को एक समस्या आ जाती है कभी-कभी, 320 पर क्या 320 पर एक्सरसाइज नहीं होगा सर, 320 से कम होगा तो एक्सरसाइज, ठीक है सर। और ग्रॉस पे ऑफ तो दिख ही रहा आपको 300, तो सर यहाँ 20 रुपए का ग्रॉस पे ऑफ, ठीक है सर, यहाँ 10 रुपए का ग्रॉस पे ऑफ, ठीक, और यहाँ तो सर जीरो जीरो जीरो, पांच ही प्राइस है ना, हाँ पांच ही प्राइस। तो प्रीमियम 7 रुपए माइनस करना पड़ेगा, 7 रुपए प्रीमियम माइनस करेंगे भाई, तो 20 में से 7 गया यहाँ 13 रुपए, और यहाँ 3 रुपए, और यहाँ तो लॉस है 7 रुपए। ठीक, ठीक, दैट इट. यही था क्वेश्चन, 10 नंबर का क्वेश्चन है। सर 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 अभी कुछ बाकी है, ऐसा नहीं है आप बोल नहीं सकते कि हो गया करके। 10 नंबर का क्वेश्चन है, सॉरी 8 नंबर का क्वेश्चन, 10 नंबर सॉरी 8 नंबर, 8 नंबर से ज्यादा का क्वेश्चन आता भी है पर ये आ, ज्यादा का था नहीं। ये वाला लाइन क्या बोल रहा है सर, बस इतना बता दो, बस बात खत्म करती ये वाली line. Also indicate the price range at which the call and put option may be gainfully exercise. Gainfully exercise, इसका मतलब समझो सर, ये 310 करंट मार्केट प्राइस हमारे किसी काम का नहीं है। अब बात आती है 320 कॉल ऑप्शन की बात करना, बेटे ध्यान से समझना, दिक्कत नहीं। कॉल ऑप्शन 320, क्या 320 से ऊपर में एक्सरसाइज कर लेना चाहिए? यस सर। और प्रीमियम कितना देना पड़ रहा है? 8 रुपए प्रीमियम देना पड़ रहा है, ठीक। क्वेश्चन कुछ पूछ रहा हूं, जवाब देना। अगर शेयर का प्राइस मैच्योरिटी पर 322 हो जाए तो क्या ऑप्शन एक्सरसाइज कर लेना, ऑप्शन एक्सरसाइज हो जाएगा? हाँ, कॉल ऑप्शन एक्सरसाइज होगा पक्का। 320 से ऊपर पड़ा मतलब ऑप्शन एक्सरसाइज। अब पूछ, अब जो बोल रहा हूं, क्या call option gain fully exercise होगा? नहीं, 322 पर भी ऑप्शन एक्सरसाइज है, पर भाई अभी भी 6 रुपए का लॉस है। गेन फुली एक्सरसाइज नहीं है। गेन फुली तब कब एक्सरसाइज होगा? जब सर शेयर का प्राइस 328 से ज्यादा हो, तब call option gain fully exercise होगा। बस सर, मतलब बीपी, हाँ ना भाई बीपी।
सर कितना घुमाकर पूछ रहे हो? हाँ, 328 रुपए से अगर ज्यादा हो जाता है तो कॉल ऑप्शन गेनफुली एक्सरसाइज हो जाएगा। पुट ऑप्शन की बात करो सर, 320 और प्रीमियम कितना है, 7 रुपए माइनस कर देते हैं तो 320 में से 7 गए तो सर 313। अगर प्राइस, शेयर का प्राइस ऑन मैच्योरिटी 313 रुपए से 313 से कम होता है तो put option is gainfully exercise. खत्म कहानी। यही पूछा था, इसी को लिखना है, तो लिखे। पहला डॉट दे रहा हूं, call option is gainfully exercised when price of share on maturity is more than rupees 328. ठीक है, put option is gainfully exercised when price of share on maturity is less than rupees 313, है ना? कैसे आया था? 320 माइनस सेवन। कैसा लगा क्वेश्चन सर? बेहतरीन एग्जाम का क्वेश्चन था साहब। Okay sir, question number 3 same question है और सर ये क्या देने वाले हो, ये आपके लिए होमवर्क।
अब ये मत बोलना कि सर आप स्टडी मटेरियल का क्वेश्चन नहीं करवाए, बेवकूफी वाली बात है, ठीक है। ये इस एसएम का क्वेश्चन है, एसएम में सॉल्यूशन भी है, सॉल्यूशन आपके पास भी है, वो एसएम का ही है, पर इसको प्लीज उसमें मत करना, इसको होमवर्क कॉपी में डाल देना ज्यादा अच्छा, होमवर्क कॉपी में लिखोगे। क्वेश्चन नंबर टू के लिए अभी रुकना है, question number four, question number one हो गया, टू थ्री के लिए थोड़ा सा, टू के लिए रुकोगे। क्वेश्चन नंबर कौन सा होमवर्क दिया था, थ्री होमवर्क दिया, टू में कुछ समझाना, शॉर्ट सेलिंग वाला क्वेश्चन है, रुको। क्वेश्चन नंबर फोर बात करेंगे हम लोग अभी, डिस्कस करें, इंपॉर्टेंट है, अच्छा है। सर ये हमारे इंस्टीट्यूट का क्वेश्चन है क्या? नहीं, आईसीएआई का क्वेश्चन नहीं है, पर सर ये क्वेश्चन कहाँ से उठाया गया है? ये सीएस प्रोफेशनल में पहले एफटीएफएम पेपर हो गया था, होता था, वहाँ से उठाया गया। ये आईसीएआई का क्वेश्चन नहीं है, पर मैं आपसे ये बोल सकता हूँ इस क्वेश्चन में बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, ठीक है, इसलिए ये उठा, इसलिए यहाँ का कुछ लिखा नहीं है कि एसएम का है कि पीएम का है कि आरटीपीएम। पढ़ते क्वेश्चन को, यस। आइडेंटिफाई द प्रॉफिट और लॉस इग्नोरिंग डीलिंग कॉस्ट एंड इंटरेस्ट। सर ये क्या है? ये बोलता टाइम वैल्यू ऑफ मनी को इग्नोर कीजिए, और ये भी बोलता कि जो ट्रांजेक्शन होता आप पुट ऑप्शन खरीदते हो, शेयर खरीदते हो, वो भी जो भी ट्रांजेक्शन कॉस्ट सबको इग्नोर कर दो, ठीक है। आपको सिर्फ क्या निकालना, प्रॉफिट और लॉस, ए बी सी अलग अलग दे रखा है। पढ़ते हैं। अब कॉल ऑप्शन, कॉल ऑप्शन प्राइस बढ़ना चाहिए भाई, जैसी कॉल, कॉल ऑप्शन एक्सरसाइज प्राइस कितना है दो सौ, इस बॉट, बॉट का मतलब समझते हो, खरीदा है सर, कॉल ऑप्शन खरीदा है, yes, it means price, exercise price दो सौ है और दो सौ रुपए से ऊपर बढ़ना चाहिए, दैट्स इट, दो सौ से ऊपर बढ़ना चाहिए, ओके। प्रीमियम कितना दे रखा, प्रीमियम दिया है, दे रहा है एटी नाइन रुपीज प्रीमियम का गया एटी नाइन, दो सौ से ऊपर बढ़े टू एटी नाइन पे बीपी आएगा इतना। बोल रहा मान लो, मान लो अगर शेयर का प्राइस, अंडरलाइंग शेयर का प्राइस एक्सपायरी डेट को टू सेवेंटी सिक्स हो जाता है तो जिसने कॉल ऑप्शन खरीदा है उसे प्रॉफिट है कि लॉस है? क्या क्वेश्चन है सर, दिख रहा है दो सौ और प्राइस हो गया सर सेवेंटी सिक्स का sir gross pay off, gross pay off, pay off seventy six, पर प्रीमियम तो सर एटी नाइन गया, उस हिसाब से इसको तो सर लॉस है, दिख ही रहा है कितना सेवेंटी सिक्स माइनस एटी नाइन, तो सर तेरह रुपए का लॉस हो गया। इसमें क्या समझाना है, ठीक है। आगे और बात करें, यस, पुट ऑप्शन, और ये भी क्या इस बॉट लिखा कितना दो सौ पचास, मतलब सर दो सौ पचास से कम होना चाहिए तो लॉटरी लग जाएगी दो सौ पचास से कम। प्रीमियम कितना देना पड़ रहा है, फोर्टी टू प्रीमियम का गया फोर्टी टू।
और प्राइस कितना हो गया? 189 हो गया, वाकई कम हो गया। पहले 250 माइनस 189, 250 माइनस 189, तो सर 61 का हो गया ग्रॉस पे ऑफ। उसमें से माइनस फोर्टी टू प्रीमियम का माइनस कर देते तो 61 माइनस 42, तो भी हम लोगों को 19 रुपए का प्रॉफिट है इसमें। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं सर, आगे चलते। ये तो बड़ा आसान क्वेश्चन है सर, उसमें तो बड़-, हाँ आसान क्वेश्चन है, पर कुछ खास बात है ना, वही तो मैं समझाने के लिए यहाँ खड़ा हूं। अब आपका नंबर, पॉइंट नंबर सी, सोच के बताओ प्रॉफिट की लॉस और कितने का, जल्दी से बताना बेटे, टाइम नहीं है, मैं पानी पी लूं जब तक। हम्म, निकाल लिया, और आपका तो आंसर भी आ गया होगा, मालूम है कितना आ गया होगा सर? 57 रुपीज, गुड लॉस, यही आ रहा ना, 57 लॉस, गलत आंसर। जिसने सॉल्यूशन नहीं देखा होगा बहुत अच्छी बात है, जिसने सर 57 लॉस आ रहा है, 57 लॉस नहीं 57 प्रॉफिट है भाई। अच्छा सर कैसे, बता रहा हूं। कौन सा ऑप्शन है? पुट, प्राइस गिरना चाहिए 300, तो सर 300 से कम होना चाहिए, ठीक है 300 से कम होगा। प्रीमियम कितना? 57, सर 57 देना पड़ा। प्राइस 314 हो गया सर, प्राइस बढ़ गया, तो जो प्रीमियम गया वो तो ऑप्शन तो लैप्स हो गया ना, तो 57 का हमको तो लॉस हो गया बेटे। नहीं, इस बार शब्द लिखा इज रिटर्न। आप बात को समझो, बात को समझो। यहां क्या लिखा था? इज बॉट, यहां भी क्या लिखा था? इज बॉट, और यहां क्या लिखा? Is return. मतलब सर इस केस में हम ऑप्शन राइटर बन गए। यस, पॉइंट नंबर सी में आप ऑप्शन राइटर हो और आपको प्रीमियम मिल रहा है और सामने वाला लैप्स कर गया, अगर लैप्स कर दिया तो हमारे 57 का प्रॉफिट। ठीक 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 ठीक, बात समझ में आ गई सर। तो इसको बनाएंगे कैसे? टेबल बनाएं क्या? टेबल, टेबल से नहीं होने वाला है। मेरी बात अब समझो क्यों मैंने करवाए क्वेश्चन। अगर 4-5 प्राइस रहते, 5 6 10 प्राइस रहते तो हम टेबल बना के कर लेते। यहां जो क्वेश्चन आया था वो ऐसे आया था, ये 3 नंबर का, ये 3 नंबर का और ये 3 नंबर का। टोटल क्वेश्चन 9 नंबर का आया था। ये वाला पार्ट 3 नंबर का, ये 3 नंबर का, ये 3 नंबर का। अगर आप कह रहे हो कि हम टेबल बना दोगे, अगर आप टेबल बनाते हो और टेबल में तो बस ये दो पॉइंट दो लाइन लिखने से आंसर आ गया आपका, कि आपको सारे नंबर मिलेंगे? नहीं, यहां आपको इस क्वेश्चन में पैराग्राफ लिखना पड़ेगा।
जो हम सीए वाले बच्चों से होता नहीं है, हमारा दिल गवाही नहीं देता, यार हो गया ना, ये चला लिया कैलकुलेटर, बात खत्म, दिल गवाही नहीं देता। पर यहाँ आपको लिखना पड़ेगा, चार लाइन लिखना पड़ेगा और वो लिखकर ही नहीं होता हम सीए वाले बच्चों से, बस ये दिक्कत है। लिखना तो पड़ेगा भाई, लिखना तो पड़ेगा, नंबर चाहिए, पास होना तो लिखना पड़ेगा। मैं जानता हूँ आंसर आपका आ चुका है, क्या लिखना, पर सिर्फ बोल देने से या कैलकुलेटर दिखाने से काम नहीं चलेगा कि आपका आंसर आ गया, लिखना पड़ेगा। चलो लिखे, प्रेजेंटेशन इंपॉर्टेंट है और मैं यहाँ आपका प्रेजेंटेशन के लिए पढ़ा रहा हूँ। फर्स्ट अब लिखेंगे कैसे, पहले सोच ले फिर लिखना स्टार्ट करें। तो पहले स्टार्ट मैं यहीं से करूँगा। Since call option is bought at exercise price कितना, two hundred, it means call option is exercise when price of share is more than 200। लिख दिया पहले कॉल ऑप्शन का डेफिनेशन, ये लिखा in this situation price of share is 276, hence call option is exercise, gross pay off minus premium. Sir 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 please please sir एक बार लिख कर बताओ ना। चलो लिख लेते हैं। केस नंबर ए, यही है कि 1 2 3 A, call option is bought at exercise price 200. And premium paid rupees कितना 89. Price of share on maturity is rupees 276. ठीक है, in this situation call option is exercise. बस मैंने क्या किया, मैंने देखकर ही तो लिखा है, जो कुछ है वो जो पैरा, जो पैराग्राफ उनने लिखा उसी को मैंने कॉपी कर दिया। Gross pay off 276 minus 276 माइनस क्या कर देना इसमें से, प्रीमियम 89, दिख ही रहा आपको 13 लॉस, ठीक है। ऐसे अब किसका कर लिख लेते हैं सर, अब पॉइंट नंबर बी लिख लेते हैं। बी में क्या लिखा, पुट ऑप्शन के विषय में, तो वही लिख लेते हैं। आप खुद भी लिख सकते हो वैसे तो यार, कोशिश करो ना लिखने का। Put option is bought at exercise price rupees 250 and premium paid rupees 42. Price of share on maturity is rupees कितना, 189. In this situation put option is exercise, gross pay off Two fifty minus one eighty nine, sixty one, premium कितना फोर्टी टू, तो sixty one minus forty two nineteen, और नाइनटीन क्या है भाई सर, नाइनटीन हुआ प्रॉफिट, ठीक है। हाँ बोलो, हाँ हाँ सर, तो ये तो हो गया सर, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब सवाल है पॉइंट नंबर सी लिखे तो कैसे लिखे, ये वाला तो लिख लेते सर, सॉरी ये वाला लिख लेते, ये भी लिख लेते, ये कैसे लिखे बस बता दो। तो अब इसको ऐसे लिखूँगा, put option is written at exercise price rupees 300 and premium received 57, ठीक है। Price of share on maturity is 314। In this situation option holder, पहले मैं ऑप्शन होल्डर के बताऊँ, option holder will not exercise his put option, hence profit to option writer is premium received rupees कितना 57, दैट्स इट। बाप रे बाप सर क्या बोले जरा बताओगे? चलो बताना क्या, लिखवा देता हूँ। पॉइंट नंबर तीन नंबर का सवाल है बच्चों, इसलिए put option is written at 300 and premium received 57। Put option is written at exercise price 300 and premium received rupees 57, ठीक है, on maturity price of share is rupees one three one four.
In this situation, याद रखना, आप देखो यहाँ मैं लैंग्वेज क्या सेट कर रहा हूँ, लैंग्वेज क्या set, in this situation option holder will not exercise his put option, put option exercise ही नहीं करेगा। Then profit to option writer is premium received, that is rupees 57। ठीक है जी, हाँ सर। तो टोटल मिलाकर चार क्वेश्चंस है बेसिक में, जिसमें से मैंने आपको कितने क्वेश्चन करवाए, दो क्वेश्चन करवा दिए, एक क्वेश्चन शॉर्ट सेलिंग वाला है तो वो अभी रुकना पड़ेगा, क्वेश्चन नंबर टू, एक क्वेश्चन मैंने आपको होमवर्क दिया। ठीक है, अभी और भी कॉन्सेप्ट्स है पर आज ही की क्लास में सारे कॉन्सेप्ट्स करवाऊंगा, तो अब थोड़ा सा अब समय आ गया है कि आप लोग थोड़ा झेल नहीं पाओगे, सॉरी it means झेल नहीं पाओगे का मतलब समझ रहा हूँ मैं, चाहता हूँ कि अब भाई जो भी पढ़ रहे हो ढंग से समझ में आना चाहिए। लास्ट लास्ट चल रहा है क्लास का, लास्ट लास्ट टाइम है और मैं अभी कुछ नया उठा लेता हूँ तो ये शायद आपके लिए भी लॉस होगा। तो अभी आज हम क्लास यहीं ओवर करेंगे, अगली क्लास से स्टार्ट करेंगे कुछ नए कॉन्सेप्ट की। तो आज की क्लास का फटाफट से एक रिवीजन टाइप का हो जाए तो हमारा टेंशन खत्म हो। रिवीजन टाइप का इसलिए करवा रहा हूं कि हमने ऑप्शन में क्या पढ़ा था, तो ऑप्शन में सबसे पहले डेरिवेटिव, डेरिवेटिव का बुक का मीनिंग हमने पढ़ लिया डेरिवेटिव पर डेरिवेटिव है क्या, एक बैटिंग करने का इंस्ट्रूमेंट है और कुछ नहीं। और डेरिवेटिव में हमें दो चीजें पढ़ना है, एक तो पढ़ना है ऑप्शन और एक क्या पढ़ना है फ्यूचर। फ्यूचर वगैरह हम बाद में बात करते हैं ऑप्शन की। तो ऑप्शन जो हमने देखा कि ऑप्शन है क्या, तो बहुत कुछ डिस्कशन किया कि यार ऑप्शन ये होता है, पर ऑप्शन बुक की मीनिंग में लिखा right but not obligation to buy और सेल एंड अंडरलाइंग एसेट वगैरह कुछ है, पर हमारे जो काम की चीज है वो है कि भाई ऑप्शन कुछ नहीं है, एक, अ, शर्त लगाने का तरीका, लॉटरी की टिकट है, लॉटरी की टिकट, लॉटरी लगा सकते हैं, लॉटरी की टिकट पे आपको पैसा देना पड़ेगा।
प्राइस बढ़ने का भी लॉटरी हो सकता, प्राइस का, प्राइस बढ़ने का अगर आप लॉटरी लगा रहे हो तो उसको आप कॉल ऑप्शन बोल रहे हो, प्राइस कम होने का लॉटरी खरीद रहे हो तो पुट ऑप्शन बोल रहे हो। लॉटरी कब जीतोगे? अगर प्राइस बढ़ा तो हम कॉल ऑप्शन वाला लॉटरी जीत जाएंगे। और प्राइस, ये दो पार्टी होती थी, एक होता था ऑप्शन, ऑप्शन होल्डर, एक होता था ऑप्शन राइटर, ठीक है, पार्टी भी पढ़ा ली। ऑप्शन होल्डर, अ, जो था उसका प्रॉफिट जो, अच्छा उसका गया तो क्या गया, प्रीमियम गया, पर आया तो बहुत सारा आएगा, मतलब अनलिमिटेड प्रॉफिट और लिमिटेड लॉस। और ऑप्शन राइटर की बात करो, वो लॉटरी की टिकट का जो पैसा है ना चालीस रुपए, वो खाकर बैठा था, इट मीन्स उसका मैक्सिमम प्रॉफिट क्या हो सकता लॉटरी। ये कुछ और भी बहुत सारी चीजें पढ़ा कि इसको मार्जिन जमा करना पड़ता है, उसको प्रीमियम, ये ऑलरेडी आप पढ़ोगे तो बात हो जाएगी। मेन मुद्दे की बात यही थी कि कॉल ऑप्शन और put option, call option put option आपने अच्छे से किया, उसके क्वेश्चंस भी बनाए, और क्वेश्चन जो हमने बनाया उसमें एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट था, क्वेश्चन नंबर वन जो मैंने पहले करवाया आपको सबसे पहले। ये वाला क्वेश्चन आपके सिलेबस का नहीं है और अभी एक क्वेश्चन अभी करवाना बाकी है, तो बात करें। तो आज के लिए सफिशियंट है, थैंक यू सो मच। अगली क्लास में मिलते हैं और अगली क्लास में हम नए कॉन्सेप्ट के साथ में मिलेंगे, ठीक है। आने से पहले, अगली क्लास देखने से पहले थोड़ा बहुत कॉपी में रिवाइज कर लेना और देखोगे तो रिवाइज प्लीज कीजिएगा ज्यादा अच्छा, ठीक है। Thank you so much, bye bye.